तो दोस्तों थंबनेल तो आप लोगों ने देख लिया होगा और आपको पता भी चल गया होगा कि आज की इस वीडियो का टॉपिक क्या है, क्योंकि यही सोचकर आपने इस पर क्लिक किया है। लेकिन इन शॉर्ट में आपको बता देता हूं कि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने urpay का पासवर्ड या फिर आप इसको पिन कह सकते हैं, इसको भूल गए हैं तो आप इसको कैसे रीसेट कर सकते हैं। प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे होने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप इस वीडियो को फॉलो करके अपने आप ही रीसेट कर सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि आपका समय हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीधे चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आपके एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेना है। ध्यान रहे कि अगर आप लॉगिन नहीं कर रहे हैं फिर भी आप रीसेट कर सकते हैं, उसकी प्रोसेस मैं थोड़ा बाद में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपको आपके एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेना है। उसके बाद में आपको सिंपली यहाँ पे जो फोर डॉट है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप लॉगआउट कर लेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सिंपली अब यहाँ पर आपको ये जो नंबर दिख रहे हैं इसके ऊपर लिखा हुआ है did you forget your password, आपको इस वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद थोड़ा सा टाइम लेगा। उसके बाद यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक वेरिफिकेशन कोड सेंड कर दिया गया है आपके मोबाइल नंबर पर। इस वेरिफिकेशन कोड को सेंड करने के बाद इसके बाद दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने आ चुका है। यहाँ पर आपको नया पासवर्ड एंटर करने के लिए बोल रहा है, तो सिंपली आप कोई भी नया पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। चलिए मैं कोई नया पासवर्ड यहाँ पर डाल कर उसके बाद आपको फिर से एक बार वही पासवर्ड नया वाला फिर से डाल देना है। चलिए मैं फिर से इसको डाल लेता हूँ। ये कंफर्मेशन के लिए होता है कि आप आगे चलकर ना भूलें। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाएगा कि आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो चुका है, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि मैसेज नहीं आता है, फिर थोड़ी लेट में आता है, लेकिन don't worry आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है। तो दोस्तों ऐसी इन्फॉर्मेशन को एकदम कम समय और आसान भाषा में समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। लेकिन अगर आपका कोई सवाल सिंपली आप लोगों के लिए कमेंट का बक्सा खुला हुआ है, सिंपली उसमें कमेंट करके कोई भी सवाल कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि अगली वीडियो में आपका नाम आ जाए।